Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. कैसे हो आप सब? आई आप सभी अच्छे होंगे। तो आज की हमारी रेसिपी है Veg Macroni की, जो कि बनाना बहुत ही इजी और खाने में डबल टेस्टी। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमने ली है Macroni एंड इसे हमें करना है बॉयल। और बॉयल करने के लिए यहाँ पर मैंने कढ़ाई ली है और उसमें लेना है पानी और पानी में ऐड करना है आपको नमक और ऑयल। और इसे थोड़ा सा गर्म होने के बाद जो Macroni हमारे हमने ली थी वो इसमें ऐड कर देनी है, मतलब इसमें डाल देनी है और 10 मिनट तक करना है हमें बॉईल। और बॉईल हमारी जो है 10 मिनट के अंदर हो जाएगी। एंड आप इसे कट करके भी देख सकते हैं कि हमारी जो Macroni है वो बॉईल हुई है या नहीं हुई है। तो हो चुकी है, 10 मिनट में आराम से हो जाएगी। और उसके बाद यहाँ पर कुछ वेजिटेबल ली हैं जिसमें शिमला मिर्च है, प्याज है, पत्ता गोभी है, गाजर है, टमाटर है, मटर है और भी आपके पास जो वेजिटेबल हैं आप इसमें ऐड कर सकते हैं। आप स्किप भी कर सकते हैं, अगर इनमें से आपके पास कुछ कोई भी वेजिटेबल नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं। एंड अब हमें इसे करना है फ्राई। तो फ्राई करने के लिए कढ़ाई लेनी है, उसमें मस्टर्ड ऑयल लेना है एंड जीरा और चटकने का वेट करना है। और उसके बाद ऐड कर देनी है प्याज, जो कि मैंने मोटी मोटी चॉप की थी। और उसके बाद इसमें ऐड कर देनी है सभी वेजीज। एंड सबसे पहले सब यहाँ पर ऐड की है शिमला मिर्च, गाजर, मटर एंड इसे थोड़ा सा सोटे कर लेना है। और इस तरीके से अब इसमें ऐड करना है टमाटर, जो कि टमाटर जो है दो मीडियम साइज़ के लिए है। इसे हमने कट नहीं किया है, हमने इसे जो है ग्राइंड किया था, तो ये ऐड कर देने हैं। एंड अब ऐड करनी है इसमें बारीक बारीक कटी हुई पत्ता गोभी। और अब इसमें ऐड करने हैं मसाले। तो मसालों में सबसे पहले नमक, टेस्ट के अकॉर्डिंग आपको नमक ऐड करनी है। उसके बाद हल्दी, मसाले में जो है दो मसाले लिए हैं, एक तो मसाला लिया है, गरम मसाला है और हर रेड लाल मिर्च पाउडर लिया है। और इसे थोड़ा सा हमें भून लेना है, क्योंकि भूनना है क्योंकि थोड़ा सा पका ही लेना है, क्योंकि इसमें हमारी वेजिटेबल्स हैं थोड़ा सा जो है ये जो है पक जाएंगी, तो इसलिए हमने इसे थोड़ा सा पाँच मिनट से भी कम ही इसमें पकाना है। अब इसमें सोया सॉस ऐड करनी है, जो कि टेस्ट जो है इसका बढ़ाएंगी। अब जो है इसे थोड़ा सा भूनने के बाद अब इसमें हमें ऐड कर देनी है अपनी बॉईल की हुई Macroni. एंड ये जो है वेजी जो Macroni है बच्चों के लिए बहुत ही आप कह सकते हो कि सही होती है क्योंकि इसमें हम सभी वेजिटेबल्स को डाल देते हैं, जिससे बच्चे भी अच्छे जो है इसे खा लेते हैं और बड़े ही शौक़ से खाते हैं। तो आप इसे ट्राई कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कि हमारी रेसिपी एकदम बनकर तैयार है और आप इसे ज़रूर ट्राई करें। एंड लास्ट इसमें ऐड करना है हरा धनिया, चॉप किया हुआ हरा धनिया, जो कि टेस्ट तो बढ़ाएगा ही। तो आप कमेंट्स करके ज़रूर बताएँ कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी। एंड आप, आपको अगर हमारी रेसिपी पसंद आई है तो आप कमेंट्स में ज़रूर बताएँ। एंड अगर और भी आपको रेसिपीज़ देखनी है तो आप हमारे चैनल पे जा सकते हैं और आप इसे ट्राई ज़रूर करें। तो आ, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। Thank you.